नमस्कार साथियों, आज के इस वीडियो में विभिन्न रोगों के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में विस्तार में चर्चा करेंगे। चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। question नंबर एक, सिलिकोसिस रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? सिलिकोसिस रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? छोटी आंत, फेफड़े, मस्तिष्क, यकृत। इनमें से सही आंसर है फेफड़े। सिलिकोसिस रोग में फेफड़े प्रभावित होते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन है, सिलिकोसिस एक फेफड़ों से संबंधित बीमारी है जो मुख्यतया ऐसे मजदूरों में पाया जाता है जो सिलिका युक्त धूल वाली जगहों जैसे सीमेंट उद्योग, उत्खनन, कुंभकारी, ईंट भट्टा इत्यादि पर काम करते हैं। सिलिका युक्त धूल वाली जगहों पर लंबे समय तक काम करते रहने से संबंधित व्यक्ति के फेफड़ों में धीरे-धीरे सिलिका के सूक्ष्म कण जमा होने लगते हैं, जिसके फलस्वरूप फेफड़ों में स्कार बनने लग जाते हैं, जो धीरे-धीरे सिलिकोसिस रोग को जन्म देते हैं। अगला question है, निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रोग नहीं है? निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रोग नहीं है? कौन सा नहीं है? सही आंसर है चेचक। इसका एक्सप्लेनेशन है, प्लेग एक जीवाणु या बैक्टीरिया जनित रोग है जो यर्सिनिया पेस्टिस नामक जीवाणु जनित रोग है। दूसरा टाइफाइड, जिसको मोतीझरा भी कहते हैं, यह साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु या बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है जिसमें मुख्यतया छोटी आंत प्रभावित होती है। टिटेनस क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी नामक जीवाणु या बैक्टीरिया से होने वाली एक गंभीर बीमारी है जो मुख्य रूप से तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती है। चेचक वेरियोला वायरस नामक विषाणु या वायरस से होने वाला एक संक्रामक रोग है। अतः स्पष्ट है कि प्लेग, टाइफाइड और टिटेनस जीवाणु जनित रोग हैं, जबकि चेचक जीवाणु जनित रोग नहीं है बल्कि विषाणु जनित रोग है। अगला question है, इनमें से किस रोग का जन्मदाता कवक है? इनमें से किस रोग का जन्मदाता कवक है? चार ऑप्शन है, मियादी बुखार, तपेदिक, हैंसेन, एथलीट फुट। इनमें से सही आंसर है athlete foot. Athlete foot, athlete foot जिसे मोकेसिन फुट के नाम से भी जाना जाता है, यह एक प्रकार का कवक संक्रमण है। इस रोग में मुख्यतया पैर की उंगलियों के बीच का हिस्सा प्रभावित होता है, किंतु कभी-कभी संक्रमण बढ़ जाने पर यह पूरे पैर के तलवे में भी फैल जाता है। हैंसेन, हैंसेन रोग कुष्ठ रोग का ही दूसरा नाम है। यह माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु से उत्पन्न होता है।
इस रोग में विशेष रूप से त्वचा, हाथ, पैर और श्वसन मार्ग इत्यादि प्रभावित होते हैं। तपेदिक, इस बीमारी को टीबी, यक्ष्मा या क्षय रोग इत्यादि नामों से जाना जाता है। यह एक वायु जन्मित रोग है। यह माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु से होने वाली एक गंभीर परंतु साध्य बीमारी है। इस बीमारी से पीड़ित रोगी को भूख कम लगती है और बुखार, खांसी, थूक में खून तथा वजन में गिरावट के साथ सांस फूलने लगती है। इस बीमारी का डॉट्स पद्धति द्वारा पक्का इलाज किया जाता है। मियादी बुखार। मियादी बुखार को मोतीझरा, आंत्र ज्वर या टाइफाइड इत्यादि नामों से जाना जाता है। यह मुख्यतया दूषित जल और दूषित भोजन इत्यादि से फैलने वाली बीमारी है, जो साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से उत्पन्न होती है। बुखार, डायरिया, सिर दर्द और कमजोरी इत्यादि इस रोग के मुख्य लक्षण हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा आनुवंशिक विकार नहीं है? इनमें से कौन सा आनुवंशिक विकार नहीं है? चार ऑप्शन है, हीमोफीलिया, डाउन सिंड्रोम, वर्णांधता, हाइड्रोफोबिया। सही आंसर है हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया आनुवंशिक विकार नहीं है। इसका एक्सप्लेनेशन है हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया जिसे जलांतक, रेबीज, जल संत्रास और जल भीति आदि विभिन्न नामों से जाना जाता है। यह विषाणु से होने वाली बीमारी है जो मुख्यतया कुत्ते के काटने से फैलता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को पानी से बहुत डर लगता है, इसलिए इसे हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। यह आनुवंशिक रोग नहीं है। डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम एक प्रकार का आनुवंशिक विकार है। इस विकार को ट्राइसोमी 21 के नाम से भी जाना जाता है। यह विकार 21वें गुणसूत्र की एक अतिरिक्त प्रति के कारण विकसित होता है। वर्णांधता यह दृष्टि से संबंधित विकार है जिसमें रोगी एक या एक से अधिक रंगों को पहचानने में असमर्थ होता है। नीले रंग की अंधता को ट्राइट्रोनोपिया, लाल रंग की असमर्थता को प्रोटेनोपिया और हरे रंग की असमर्थता को ड्यूटेरोनोपिया कहा जाता है। हीमोफीलिया इस रोग से पीड़ित रोगी के शरीर में किसी कारणवश चोट लग जाए तो रक्त का थक्का बहुत देर से जमता है या कभी-कभी थक्का न बन पाने के कारण रोगी की मौत भी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, एमआरआई का विस्तारित रूप क्या है? एमआरआई का विस्तारित रूप क्या है? Magnetic resonance imaging, magnet resource image, magnetic reply image, magnetable resonance imagination. इसका सही आंसर है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग।
एमआरआई या मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग एक विशिष्ट प्रकार की स्कैन मशीन है जो शरीर के अंदरूनी हिस्सों की जानकारी को विस्तृत चित्रों के माध्यम से उपलब्ध कर पाने में सक्षम है। अगला क्वेश्चन है, रतौंधी रोग शरीर में किसकी अल्पता को दर्शाता है? रतौंधी रोग शरीर में किसकी अल्पता को दर्शाता है? सही आंसर है विटामिन ए। रतौंधी रोग को निक्टलोपिया भी कहा जाता है। इस रोग से पीड़ित रोगी को दिन में तो ठीक दिखाई देता है, परंतु रात के समय वस्तुएं स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देती हैं। दोस्तों, अभी के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।